नमस्कार दोस्तों, Learn With RJ में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, गोरखपुर विश्वविद्यालय प्रशासन इस समय फुल एक्शन मोड में काम कर रहा है और रोज़ नई नई जानकारियाँ सामने आ रही हैं। जैसा कि कल मैंने आपको बताया था कि एक और यूनिवर्सिटी ने ऑड सेमेस्टर की परीक्षाओं के रिजल्ट जारी करने शुरू कर दिए हैं, तो वहीं इवन सेमेस्टर की परीक्षाएँ यानी कि पीजी लेवल पे सेकेंड और फोर्थ सेमेस्टर की परीक्षाएँ और यूजी लेवल पे भी सेकेंड, फोर्थ और सिक्स्थ तीनों सेमेस्टर की परीक्षाओं की तैयारियां अब अब अंतिम चरण में पहुंच चुकी हैं। आज मैं आपको इसी से संबंधित दो महत्वपूर्ण जानकारियां देने जा रहा हूं। तो दोस्तों, पूरे वीडियो को ध्यान से देखिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसी तरीके की सबसे ऑथेंटिक और सबसे तेज़ सूचनाएं प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। पहली महत्वपूर्ण जानकारी यह है कि सेमेस्टर परीक्षाएं अप्रैल में ही शुरू होने की पूरी पूरी संभावना है। इस न्यूज़ को देखिए, यहाँ पे कहा गया है कि 10 अप्रैल से 20 मई के बीच हो सकती हैं परीक्षाएं। तो देखिए, केवल न्यूज़ आई होती तो मुझे लगता है कि मैं ये वीडियो नहीं बनाता, क्योंकि न्यूज़ को पूरी तरीके से वेरीफाई किए बिना कोई जानकारी देना सही नहीं होता है। लेकिन एक और ऐसा नोटिस आया है जिसकी वजह से ये न्यूज़ वेरीफाई हो जाती है कि वार्षिक परीक्षा कार्यक्रम जारी कर दिया गया है। ठीक है, आगे पढ़ लेते हैं। DDU प्रशासन पहली बार वार्षिक और सेमेस्टर परीक्षाएं एक साथ कराने की तैयारी में है। परीक्षाएं 10 अप्रैल से 20 मई के बीच में संपन्न कराई जा सकती हैं। जून में पड़ने वाली भीषण गर्मी और उससे पहले मई के अंतिम और जून के पहले सप्ताह में चुनावी प्रक्रिया को देखते हुए DDU प्रशासन ने कदम उठाने का निर्णय लिया है या यह कदम उठाने जा रहा है। इसका मतलब ये है कि आपकी परीक्षाएं जो हैं 10 अप्रैल से 20 मई के बीच में संपन्न कराने का बात चल रहा है। ऐसे तो 15 अप्रैल से परीक्षा होने की बातें चर्चा पहले भी मैंने सुनी थी, लेकिन अब ये न्यूज़ आ जाने की वजह से ये और ज़्यादा कंफर्म हो गई है। और साथ ही साथ ये भी बात कही जा रही है कि वार्षिक और सेमेस्टर की परीक्षाएं एक साथ होंगी। ठीक है, यानी वार्षिक परीक्षाएं और सेमेस्टर परीक्षाएं। देखिए, वार्षिक परीक्षा उन लोगों की होती है जो प्राइवेट से फॉर्म भरते हैं या पहले उन्होंने एनुअल सिस्टम में एग्ज़ाम दिया है और अब जो है वो बैक पेपर या अंक सुधार के लिए दोबारा एग्ज़ाम देना चाहते हैं, किसी पेपर में फेल हो गए, इसलिए ये परीक्षाएं होंगी वार्षिक वाली। और सेमेस्टर की परीक्षाएं आप लोगों की होंगी जो आप सीबीसीएस सिस्टम के अंतर्गत एग्ज़ाम देंगे। ठीक है, तो दोनों को ही एक साथ कराने का निर्णय लिया गया है और डेडलाइन तय की गई है 10 अप्रैल से 20 मई। आगे पढ़ लेते हैं कि इतनी जल्दी परीक्षाएं आखिर कराई क्यों जा रही हैं। तो आगे देखिए, लोकसभा चुनाव को देखते हुए DDU प्रशासन परीक्षा को लेकर कोई निर्णय नहीं ले पा रहा था, क्योंकि चुनाव की डेट अभी तक नहीं आई थी और चुनाव क्योंकि अप्रैल से लेके जून के बीच में डेढ़ दो महीने की प्रक्रिया होती है, उसमें गोरखपुर के रीजन में कब चुनाव होगा ये डेट अभी तक निर्धारित नहीं हो पा रही थी, इसलिए निर्णय भी नहीं लिया जा पा रहा था। अब डेट निर्धारित हो गई है एक जून। तो एक जून की डेट निर्धारित होने से क्या फ़र्क पड़ जाता है, आइए देखिए। दरअसल चुनावी प्रक्रिया में DDU कैंपस में बड़े हिस्से का इस्तेमाल निर्वाचन आयोग करता रहा है। इसके अंतर्गत चुनावी प्रशिक्षण, पोलिंग पार्टियों को रवाना करना, मतगणना के बाद मतपेटिका रखवाना, मतगणना तक DDU में कैंपस का इस्तेमाल होता रहा है। यानी एक जून को चुनाव निर्धारित हुआ, यदि और पहले हुआ होता तो जिस दिन चुनाव होता उस दिन से लेकर वोट की गिनती होने तक DDU कैंपस प्रभावित रहता। लेकिन ये अच्छी बात है कि एक जून को चुनाव होगा गोरखपुर में और चार जून को ही गिनती हो जाएगी मतों को। तो ऐसे केस में क्या होगा कि केवल आ, कुछ दिनों के लिए DDU कैंपस प्रभावित होगा। हालांकि एक जून के पहले लगभग दस दिन से पंद्रह दिन पहले से और भी कार्यक्रम चालू हो जाते हैं। इसकी वजह से DDU कैंपस ये मान के चलिए कि 20 मई से लेकर लगभग 10 जून तक प्रभावित रहेगा। तो इसीलिए ये निर्धारित किया गया है कि परीक्षाएं 20 मई तक संपन्न करानी है, ठीक है। और परीक्षाएं होने में एक से सवा महीने का समय लगता है, आपको मालूम ही है। तो 10 अप्रैल से जब तक नहीं चालू होगा, 10 या 15 अप्रैल से चालू नहीं होगा तो 20 मई तक ख़त्म भी नहीं हो पाएगा। तो देखिए ये न्यूज़ आई थी तो मैंने इस पर वीडियो अभी नहीं बनाना चाहा। यह न्यूज़ आज के पेपर में है, जिसका मतलब है कि कल दिन में यह न्यूज़ प्रेस को दिया गया होगा। और कल शाम को ही एक नोटिस यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे अपलोड की गई है। देखिए दिनांक दिया है अठारह तीन दो हज़ार चौबीस और इसमें परीक्षा नियंत्रक की ओर से ये लेटर जारी किया गया है, अधिसूचना कि वार्षिक परीक्षा कार्यक्रम जारी कर दिया गया है। विश्वविद्यालय एवं संबद्ध महाविद्यालयों में वार्षिक परीक्षा 2024 के अंतर्गत संस्थागत, भूतपूर्व, व्यक्तिगत एवं एक विषय अंक सुधार बैक पेपर परीक्षा हेतु अर्ह छात्रों की परीक्षाएं नौ चार दो हज़ार चौबीस से प्रारंभ होंगी। नौ अप्रैल से वार्षिक परीक्षा शुरू हो जाएगी। समय सारणी को वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है और ये पूरा का पूरा timetable जारी हो गया है। आप इसे यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। नौ अप्रैल से परीक्षाएं चालू हो रही हैं और ये परीक्षाएं आपकी मई तक चल रही हैं। देखते जाइए, चौदह मई तक परीक्षाएं चलती रहेंगी। तो अब इस timetable के आ जाने का मतलब क्या है? इस timetable के आ जाने का मतलब ये है कि अब जब वार्षिक परीक्षाएं 9 अप्रैल से शुरू कर दी गई हैं तो न्यूज़ में कही गई बातों को यदि इसके साथ रिलेट किया जाए तो अब सेमेस्टर परीक्षाएं भी इसी के आसपास शुरू हो सकती हैं। वैसे तो 15 अप्रैल से परीक्षा कराने संबंधी बातें बहुत दिनों से चर्चा में थीं, कुलपति जी इसको लेकर काफ़ी स्ट्रिक्ट भी थीं, लेकिन चुनाव की डेट नहीं आने की वजह से उपापोह की स्थिति थी कि हम करा पाएंगे कि नहीं करा पाएंगे। लेकिन अब स्थिति साफ हो गई है, अब कोई संदेह नहीं है कि सेमेस्टर परीक्षाओं का कार्यक्रम भी जल्द ही जारी हो जाएगा। और ये परीक्षाएं आपको मालूम है कि क्रम से होती हैं। आमतौर पे पीजी की परीक्षाएं पहले चालू होती हैं और उसके बाद यूजी की परीक्षाएं चालू होती हैं। तो इसमें बीए का परीक्षा कब होगा, B.Com का कब होगा, ये सब हो सकता है कि कुछ दिन आगे पीछे आपका हो, कोई परीक्षा अप्रैल मिड में चालू हो, कोई मई के स्टार्टिंग में चालू हो, तो वो थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ सकता है। लेकिन यूनिवर्सिटी की परीक्षाएं जो हैं 10 से 15 अप्रैल तक सेमेस्टर परीक्षाएं भी चालू हो जाने की पूरी संभावना लग रही है और 20-25 मई तक आपकी सभी परीक्षाएं समाप्त करा ली जाएंगी, ऐसा भी उम्मीद लग रहा है। तो अब आप लोग अपनी तैयारी जो है ज़ोर शोर से चालू कर दीजिए। जो पोर्शन आपने पढ़ लिया है उसके एमसीक्यू वगैरह को देखना चालू कर दीजिए। जो पोर्शन पढ़ना बाकी है उसके मुख्य बातों को आप लोग पढ़ना चालू कीजिए। जल्दी जल्दी अपने सिलेबस को कंप्लीट करने पर ध्यान दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कोई डाउट हो तो कमेंट कीजिए और इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि कोई भी नई सूचना हो आपको तुरंत नोटिफिकेशन के माध्यम से मिल जाए। धन्यवाद।